प्रस्तुत है कहानी ज़िंदगी और गुलाब के फूल। ज़िंदगी और गुलाब के फूल कहानी लेखिका उषा प्रियंवदा की लिखी हुई है और इस कहानी का वाचन मैं अल्पना वर्मा प्रस्तुत कर रही हूँ। कहानी अगर आप लिखित में पढ़ना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने यहाँ डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप मेरे Blog पर उसे पढ़ सकते हैं। कहानी को मैं अल्पना वर्मा प्रस्तुत कर रही हूँ, आप मेरे यूट्यूब चैनल पर सुन रहे हैं। सुबोध काफी शाम को घर लौटा। दरवाजा खुला था, बरामदे में हल्की रोशनी थी और चौके में आग की लपटों का प्रकाश था। चौका यानी रसोई। अपने कमरे में घुसते ही उसे वह खाली खाली सा लगा। दूसरे ही क्षण वह जान गया कि कमरे का कालीन निकाल दिया गया है और किनारे रखी हुई मेज भी नहीं है। मेज पर कागज के फूलों का जो गुलदस्ता रहता था वह कुछ ऐसे कोण से खिड़की पर रखा था कि लगता था जैसे मेज हटाते वक्त उसे वहां वैसे ही रख दिया गया हो। उसने बहुत कोमलता से गुलदान उठा लिया। कागज के फूल थे तो क्या, गुलदान तो बहुत बढ़िया कट ग्लास का था। पहले कभी कभी शोभा अपने बाग के गुलाब लगा जाती थी, पर अब तो इधर कई महीनों से यही बदरंग फूल थे और शायद यही रहेंगे। सुबोध ने फिर खिड़की का गुलदान रखते हुए सोचा, हाँ यही रहेंगे, क्योंकि शोभा की सगाई हो चुकी थी और उसका भावी पति किसी अच्छी नौकरी पर था। सुबोध ने कोट उतारकर खूंटी पर टांग दिया। आखिर कब तक शोभा के पिता उसके लिए अपनी लड़की कुंवारी बैठाए रखते। सुबोध खिड़की के पार देख रहा था। धूल भरी सांझ, थके हुए चेहरे, बुझे हुए मन। फिर वह माँ के पास आया। उसकी माँ चौकी में चूल्हे के पास बैठी थी। वही वह वहीं पीढ़े पर बैठ गया। कुछ देर कोई बोला नहीं। माँ ने तो एक बार उसे देखा जरूर, पर कुछ कहा नहीं। पत्थर की मूर्ति की तरह बैठी रही, ऐसी मूर्ति जिसकी केवल आंखें जीवित थीं। एकाएक सुबोध पूछ बैठा, अम्मा मेरे कमरे का कालीन कहाँ गया? धूप में डाला था क्या? बाएं हाथ से धोती का पल्ला सिर पर खींचती हुई माँ बोली, वृंदा अपने कमरे में ले गई है। उसकी आज उसकी कुछ सहेलियां आज खाने पर आएंगी। सुबोध को अपने पर आश्चर्य हुआ कि वह इतनी सी बात पहले क्यों नहीं समझ पाया। उसकी सारी चीजें वृंदा के कमरे में जा चुकी थीं। सबसे पहले पढ़ने की मेज, फिर घड़ी, आराम कुर्सी और अब कालीन और छोटी मेज भी। पहले अपनी चीज वृंदा के कमरे में सजी देख उसे कुछ अटपटा लगता था, पर अब वह अभ्यस्त हो गया था। यद्यपि उसका पुरुष हृदय घर में वृंदा की सत्ता स्वीकार न कर पाता था। उसे अनमना हुआ या देख माँ ने कहा, तुम्हारे इंतजार में मैंने चाय भी नहीं पी, अब बना रही हूँ, फिर कहीं चले मत जाना। और पतीले का ढकना उठाकर देखने लगी।
सुबोध दोनों हाथों की उंगलियों उंगलियों को एक दूसरे में फंसाए बैठा रहा। उसके कंधे झुक गए और उसके चेहरे पर विषाद और चिंता की रेखाएँ गहरी हो गईं। सशंक नेत्रों से माँ उसे देखती रही। मन ही मन कई बातें सोची, कहने की, मौन का अंतराल तोड़ने की, पर न जाने कैसे वाणी साथ ना दे सकी। उसकी आँखों के सामने ही सुबोध बदलता जा रहा था। इस समय उसके नेत्र माँ पर अवश्य थे, पर वह उनसे हज़ारों मील दूर था। मौन रहकर जैसे वह अपने अंदर अपने आप से लड़ रहा हो। काश सुबोध फिर वही छोटा सा लड़का हो जाता जिसके त्रास वह अपने स्पर्श दूर कर देती थी। पर सुबोध जैसे अब वह बेटा नहीं रहा था। वह एक अनजान, गंभीर, अपरिचित पुरुष हो गया था जो दिन भर भटका करता था, रात को आकर सो रहता था। सुख के दिन उसने भी जाने थे। अच्छी नौकरी थी, शोभा थी। अपने पुराने गहने तुड़ाकर माँ ने कुछ नई चीज़ें बनवा ली थी और अब वे नए बुंदे और बालियाँ, हार और कंगन बक्स में पड़े थे। शोभा की शादी होने वाली थी और सुबोध बदलता जा रहा था। दो धुंधली जल भरी आँखें दो उदास आँखों से मिले। उनमें एक मूक अनुनय था। सुबोध ने माँ के चेहरे को देखा और मुस्कुरा दिया। शब्द निरर्थक थे। शब्द निरर्थक थे, दोनों एक दूसरे की गोपन व्यथा से परिचित थे। उनमें एक मूक समझौता था। माँ ने इधर बहुत दिनों से सुबोध से नौकरी के विषय में नहीं पूछा था और सुबोध भी अपने आप यह प्रसंग न छेड़ना चाहता था। उसने कहा, देखो, शायद पानी खौल गया। माँ चौकी दो बार जल्दी जल्दी पलक झपकाए, फिर खड़ी होकर अलमारी से चायदानी उठाई। उसे गर्म पानी से धोया, बहुत सावधानी से चाय की पत्ती डाली और पानी उंडेला। फिर उस पर टिकौजी लगा दी। वह टिकौजी वृंदा ने काढ़ी थी और उसकी शादी की आशा में बरसों माँ बक्से में रखी रही थी। अब उसे रोज व्यवहार करना माँ की पराजय थी, यानी उसे रोज व्यवहार में लाना माँ की पराजय थी। उससे बड़ी पराजय थी सुबोध की, जो अपनी छोटी बहन की शादी न कर पाया था। टिकौजी पर एक गुलाब का फूल बना था। सुबोध उन गुलाब के फूलों की याद कर रहा था जो शोभा उसके कमरे में सजा जाती थी। उन बाली और बुंदों की सोच रहा था जो शोभा अब नहीं पहनेगी। दूध गर्म कर और प्याला पोंछकर माँ ने चाय सुबोध के आगे रख दी। सुबोध पीढ़े पर पालथी मारकर बैठ गया और चाय छानने लगा। माँ अपनी कोठरी में जाकर कुछ खटर पटर कर रही थी। जरा देर में ही एक तश्तरी में चांदी का वर्क लगा हुआ सेब का मुरब्बा लाकर माँ ने उसके सामने रख दिया और बड़े दुलार से कहा, खा लो।
अपने विचार पीछे ठेलकर कुछ सुस्त हो हंसते हुए सुबोध ने कहा, अरे अम्मा, बड़ी खातिर कर रही हो आज, क्या बात है? माँ ने स्नेह कातर कंठ से कहा, तुम कभी वक्त ठीक वक्त से आते भी हो? रात को दस ग्यारह बजे आए, ठंडा सूखा खा लिया, सुबह देर से उठी, दोपहर को फिर गायब, कब बनाऊं कब दूं। यह चर्या तो सुबोध की पहले भी थी। तब वृंदा और माँ दोनों उसके इंतजार में बैठी रहती थी। वृंदा हमेशा बाद में खाती थी। सुबोध की दिनचर्या के अनुसार ही घर के काम हुआ करते थे, पर तब वृंदा नौकरी नहीं करती थी। तब सुबोध बेकार न था। अब खाना वृंदा की सुविधा के सुविधा के अनुसार बनता है और सुबह उसे जल्दी उठना होता था, इसीलिए रात को जल्दी खाकर सो जाती थी। अब सुबोध जब साढ़े आठ पर उठता है, सोकर उठता है तो आधा खाना बन चुका होता है। जब नौ बजे वृंदा खा लेती तो वह चाय पीता। पहले जब वह स्वयं अखबार ना पढ़ लेता था, वृंदा को अखबार छूने की हिम्मत न पड़ती थी, क्योंकि वह हमेशा पन्ने गलत तरह से लगा देती थी। अब उसे अखबार लेने वृंदा के कमरे में जाना पड़ता था और इसीलिए उसने घर पर अखबार पढ़ना छोड़ दिया था। जूठे बर्तन समेटते हुए माँ ने कुछ कहना चाहा, पर रुक गई। उसका असमंजस भाव कर सुबोध ने पूछा, क्या है? प्याला धोते हुए माँ ने मंद स्वर में कहा, घर में तरकारी कुछ नहीं है। सुबोध ने उठकर कील पर टंगा मैला थैला उतार लिया। माँ ने आंचल की गांठ खोलकर मुड़ा तुड़ा एक रुपए का नोट उसे थमा दिया और कहा, जरा जल्दी आना, अभी सारी चीजें बनाने को पड़ी हैं। सुबोध कोट पहने बिना ही बाजार चला गया। वह पतलून यह पतलून काफी दिनों से वह पहन रहा था। कमीज के फटे हुए कफ और कॉलर काफी गंदे थे, पर उसने परवाह नहीं की। पर दोनों हाथों से थैले का मुंह पकड़कर उसमें गंदी तराजू से मिट्टी लगे आलू डलवाते हुए सुबोध को एक झटका सा लगा। उसके पास ही किसी का पहाड़ी नौकर भाव पूछ रहा था। उसके चीकट बालों से माथे पर तेल बह रहा था। मुंह से बीड़ी का कड़वा धुआं निकल रहा था। वह भी थैला लिए था और तरकारी लेने आया था। सुबोध अचानक ही सोच उठा कि वह कहाँ से कहाँ पहुंचा है। अपने अफसर की अपमानजनक बात सुनकर तो उसने अपने आत्मसम्मान की रक्षा के लिए इस्तीफा दे दिया था, लेकिन अब कहाँ है वह आत्मसम्मान? छोटी बहन पर भार बनकर पड़ा हुआ है। उसे देखकर माँ मन ही मन घुलती रहती है। जिंदगी ने उसे भी गुलाब के फूल दिए थे, लेकिन उसने स्वयं ही उन्हें ठुकरा दिया था। और अब शोभा भी।
हाथ झाड़कर सुबोध ने पैसे दिए और चल पड़ा। इस सब के बावजूद उसके अंदर एक तुष्टि का हल्का सा आलोक था कि इस्तीफा देकर उसने ठीक ही किया। उसके जैसा स्वाभिमानी व्यक्ति अपमान का कड़वा घूंट कैसे पी लेता? स्वाभिमान। सुबोध के होंठ एक कड़वी मुस्कान से खींच उठे थे। वाह रे स्वाभिमानी, उसने अपने आप से कहा। उसे वह सब बातें स्पष्ट होकर फिर याद आ गई। वे बातें जो रह रह कर टीस उठती थी। सुबोध स्मृति का एल्बम खोलने लगा। हर चित्र स्पष्ट था। नौकरी छोड़कर वह कुछ महीने घर नहीं लौटा। वहीं दूसरी नौकरी खोजता रहा और जब घर लौटा तो उसने घर का चित्र ही बदला हुआ पाया। उसकी अनुपस्थिति में वृंदा ने उसकी मेज ले ली थी और उसके लौटने पर वृंदा ने अवज्ञा से कहा था, दादा, आप क्या करेंगे मेज का? मुझे काम पड़ेगा। सुबोध कुछ तीखी सी बात कहते कहते रुक गया। कई साल में घिसट घिसट कर बीए एलटी कर लेने और मास्टरनी बन जाने से ही जैसे वृंदा का मेज पर हक हो गया हो। कोई अध्यापिका होने से ही पुस्तकों का प्रेमी नहीं हो जाता। सुबोध की उस मेज पर अब जूड़े के कांटे, नील पॉलिश की शीशी और गर्द भरी किताबें पड़ी रहती थी और कुछ दिनों बाद माँ ने कहा, वृंदा को रोज स्कूल जाने में देर हो जाती है, अपनी अलार्म घड़ी दे दो सुबोध। सुबोध ने कठोर होकर कहा था, नई घड़ी खरीद नई घड़ी खरीद क्यों नहीं लेती, उसे कमी है? माँ ने आहत और भर्त्सनापूर्ण दृष्टि से उसे देखकर कहा, उसके पास बचता ही क्या है, तुम खर्च करते होते तो जानते। नहीं, मुझे क्या पता, हमेशा से तो वृंदा ही घर का खर्च चलाती आई है, मैं तो बेकार हूं निठल्ला। और झुंझला कर सुबोध ने घड़ी उसे दे दी थी। सबसे अधिक आश्चर्य तो उसे वृंदा पर था। अक्सर वह सोच उठता था कि क्या यह वही वृंदा है जो उसके आगे पीछे घूमा करती थी, उसके सारे काम दौड़ दौड़ कर किया करती थी। जब भी उसने चाय मांगी वृंदा ने चाय तैयार कर दी। और अब एक रात जरा देर से आने पर उसने सुना वृंदा बिगड़कर मां से कह रही थी, काम ना धंधा, तब भी दादा से यह नहीं होता कि ठीक वक्त पर खाना खा ले। तुम कब तक जाड़े में बैठोगी माँ? उठाकर रख दो, अपने आप खा लेंगे। उसके बाद सुबोध रात को चुपचाप आता, ठंडा खाना खाकर अपने कमरे में लेट जाता। सुबह जग जाने पर भी पड़ा रहता और वृंदा के चाय पी लेने पर उठकर चाय पीता। बाजार से सौदा ला देता, मैले ही कपड़े पहनकर बाहर चला जाता और जब थक जाता तो खिड़की के बाहर देखने लगता। माँ प्रतीक्षा में दरवाजे पर खड़ी थी। उनके हाथ में थैला देकर वह अपने कमरे में चला गया। कमरा उसे फिर नग्न और सूना सा लगा। जूते उतारकर वह चारपाई पर लेट गया। चारपाई बहुत ढीली थी, उसके लेटते ही दरी सिकुड़ गई। तकिया नीचे खिसक आया। दरी के सिकुड़े ने पीठ में गड़ती रही। सुबोध की आंखें बंद थीं, हाथ शिथिल और कान अंदर और बाहर के विभिन्न स्वर सुनते रहे। खिड़की के पास से गुजरते दो बच्चे, सड़क पर किसी राही की बेसुरी बजती बांसुरी, खटखट करते दो भारी जूते, अंदर बर्तन की हल्की खटपट, तरकारी में पानी पड़ने की छन्न और खींची जाती चारपाई के पायों की फर्श से रगड़।
तभी बाहर का दरवाज़ा अचानक खुला और वृंदा ने कुछ तीखे स्वर में पूछा, अम्मा, दादा घर में है? सुबोध सुनकर भी ना उठा। माँ का उत्तर सुन वृंदा उसके कमरे के दरवाजे पर खड़ी होकर बोली, दादा, तांगे वाले को रुपया भुनाकर बारह आने दे दो। सुबोध ने चप्पलों में पैर डाले, उसके हाथ से रुपया लिया और बाहर आया। उसकी दृष्टि सामने शोभा से मिल गई। उसके नमस का, उसके नमस्कार का संक्षिप्त उत्तर दे वह बाहर आ गया। नोट तोड़ाकर तांगे वाले को पैसे दिए और फिर अंदर नहीं गया। पड़ोस में एक परिचित के घर बैठ गया और शतरंज की बाजी देखने लगा। वहाँ बैठे बैठे जब उसने मन में अंदाज लगा लिया कि अब तक शोभा और निर्मला खाना खाकर चली गई होंगी तो वह घर आया। सड़क पर सन्नाटा हो गया था। बत्तियों के आसपास धुंधले प्रकाश का घेरा था और पान वाला ग्राहकों की प्रतीक्षा में चुप और स्थिर बैठा था। वृंदा ने झुंझलाकर कहा, कहाँ चले गए थे दादा? शोभा और निर्मला कब से घर जाने को बैठी हैं? तुम्हें पहुँचाने जाना है? मुझे मालूम नहीं था, सुबोध ने कहा। जैसे कभी शोभा को घर पहुँचाया नहीं है, वृंदा ने कहा। तब सुबोध ने सोचा, तब शोभा की सगाई कहीं और नहीं हुई थी, तब वह बेकार न थी। शोभा उसे शर्माती थी, पर उसके गुलदान में फूल लगा जाती थी। माँ नए गहने बनवा रही थी। वृंदा अपने कमरे में बैठी बैठी कुड़ती थी, क्योंकि वह बदसूरत थी और उससे कोई शादी करने को राज़ी नहीं होता था। सुबोध ने शोभा की ओर नहीं देखा। अच्छा तो चलें। पर शोभा बोल पड़ी, हमें जल्दी नहीं, आप खाना खा लीजिए। माँ ने कढ़ाई चूल्हे पर चढ़ा दी। वृंदा निर्मला को लेकर अपने कमरे में चली गई। सुबोध बैठ गया और शोभा ने उसके आगे तिपाई लाकर रख दी। फिर उसने रेशमी साड़ी का आंचल अपनी कमर में खोस लिया और थाली लाकर उसके सामने रख दी। सुबोध नीची नज़र किए खाने लगा। चौके से बरामदे बरामदे से चौके में बार बार जाती हुई शोभा की साड़ी का बॉर्डर उसे दिखाई देता रहा। हरी साड़ी, जोगिया बॉर्डर, उस पर मोर और तोते कड़े हुए थे। कभी कभी एड़ियाँ भी झलक उठती, उजली और चिकनी एड़ियाँ। सुबोध को लगता कि वह अतीत में पहुँच गया है और शोभा वही है, वही जिससे कभी उसके प्यार की बातें नहीं हुई, पर जो अनायास ही उससे शर्माने लगी थी। शायद उसे पता चल गया था कि उसके पिता ने सुबोध से बातचीत शुरू कर दी है और शायद अब तक शादी भी हो जाती। अगर सुबोध को कोई दूसरी नौकरी मिल जाती या अगर सुबोध पहले अच्छी नौकरी ना छोड़ता। सुबोध ने खाना बंद कर दिया। पानी पीकर हाथ धोने उठा तो शोभा झट से हाथ धुलाने लगी। उसकी आँखों में विनय भरी कातरता थी। उसके मुख पर उदासी, पर उसके बालों से सुवास आ रही थी, यानी सुगंध आ रही थी। जब वह तांगा लेकर आया तो शोभा माँ के पास चुप खड़ी थी और माँ उसके सिर पर हाथ फेर रही थी।
रास्ते भर दोनों चुप रहे। सबसे पहले निर्मला का घर आया। उसके उतर जाने पर शोभा ने आंसू भरे कंठ से कहा, आप यहाँ पीछे आ जाइए ना। वह उतर कर पीछे आ गया। तब बोली, कुछ बोलेंगे नहीं? क्या कहूं? सुबोध ने उसकी ओर मुड़कर उसे देखते हुए कहा। शोभा की आंखें छलक रही थीं। मैंने तो पिताजी से बहुत कहा, फिर आखिर मैं क्या करती? मैं तो कुछ भी नहीं कह रहा हूं। इस बात को स्वीकार कर लो कि मैं जिंदगी में फेलियर हूँ, कंप्लीट फेलियर, कुछ नहीं कर सका। जैसे मेरी जिंदगी में फुल स्टॉप लग गया है, अब ऐसे ही रहूंगा। तुम्हारे फादर ने ठीक ही किया, तुम सुखी होगी। प्यार से बड़ी एक और आग होती है, भूख की, भूख की, पेट की। वह आग धीरे धीरे सब कुछ लील लेती है। आप इतने बिटर क्यों हो गए हैं? जिंदगी ने ही मुझे बिटर बना दिया है। फिर जैसे जाकर तांगे वाले से कहा, अरे बड़े मियाँ, लौटा ले चलो, घर तो पीछे छूट गया। शोभा उतरी, कुछ क्षण अनिश्चित से खड़ी रही। सुबोध के हाथ पड़े, पर फिर पीछे लौट आए। अच्छा शोभा, नमस्ते, शोभा ने कहा और वह अंदर चली गई। तांगे में अकेला सुबोध सड़क पर घोड़े की एक रसटापों के शब्द को सुन रहा था। कभी कभी तांगे वाला खांस उठता और वह खांसी उसका सारा शरीर झिंझोड़ जाती। अंधेरा, खांसी और आखिरी सपने की भी मौत। सुबह उठकर सुबोध ने सबसे पहले बरामदे में बैठे धोबी को देखा। जितनी देर में उसके लिए चाय बनी, उसने अपने सारे गंदे कपड़े इकट्ठे कर उनका ढेर लगा दिया। अलमारी में सिर्फ एक साफ कमीज बची थी, पीठ पर फटी हुई। उसे ढकने के लिए सुबोध ने कोट पहन लिया। कोट को भी काफी दिनों से धोबी को देने का इरादा था, परंतु अब जब तक धोबी कपड़े लाए तब तक यही सही। चाय पीकर वह बाहर चला आया। कोट की जेबों में तलाश करने पर उंगलियां एक एक अन्नी से जा टकराईं। पान वाले की दुकान पर सिगरेट खरीदा और जलाकर एक गहरा कश खींचा और दो एक जगह रुककर वापस चला गया। रास्ते में धोबी मिला और उसने सुबोध को दोबारा सलाम किया। कपड़े जरा जल्दी लाना, समझे? कुछ रोब से रोब से सुबोध ने कहा। अच्छा बाबूजी, धोबी चला गया। कमरे में घुसते ही मैले कपड़ों का ढेर उसे वैसे ही दिखाई पड़ा जैसा कि छोड़ गया था। उसने वहीं रुककर पुकारा, अम्मा मेरे कपड़े धुलने नहीं गए? पता नहीं बेटा, वृंदा दे रही थी, उससे कहा भी था कि तुम्हारे भी दे दे। सुबोध को न जाने कहाँ का गुस्सा चढ़ाया, चीख कर बोला, कितने दिनों से गंदे कपड़े पहन रहा हूँ, पंद्रह दिन में नालायक धोबी आया तो उसे भी कपड़े नहीं दिए गए। तुम माँ बेटी चाहती क्या हो? आज मैं बेकार हूँ तो मुझसे नौकरों का सा बर्ताव किया जा रहा है। लानत है ऐसी जिंदगी पर। माँ त्रस्त हो उठी। जब सुबोध का कंठ स्वर इतना ऊंचा हो गया कि बाहर तक आवाज जाने लगी तो वह रो दी। उन्होंने कुछ कहना चाहा मगर सुबोध ने अवसर नहीं दिया। कहता गया, मुझे मुफ्त का नौकर समझ लिया है।
पहले कभी तुमने मुझे यह सब काम करते देखा था? फिर उनके कंठ की नकल करता हुआ बोला, घर में तरकारी नहीं है, वृंदा की सहेलियां खाना खाएंगी, उधर हमारी बहन है कि हुकूमत किया करती है। अब मैं समझ गया हूं कि मेरी इस घर में कद्र क्या है। मैं आज ही चला जाऊंगा, तुम दोनों चैन से रहना। कहता कहता वह घर से बाहर आ गया। अपनी छटपटाहट में उसके अंदर तक तीव्र विध्वंसक प्रवृत्ति जाग उठी। उसका मन चाह रहा था कि जो कुछ भी सामने पड़े उसे तहस नहस कर डाले। वह चलता चला गया और उसी धुन में एक साइकिल सवार से टकरा गया। वह गिर पड़ा, उसके ऊपर साइकिल आ गई और वह व्यक्ति सबसे ऊपर। जब उसकी कोहनियां खुरदुरी सड़क से छिली और एक तीव्र पीड़ा हुई तो उसका ध्यान बटा। वह कुछ हक्का बक्का सा रह गया। उसने पाया कि उस व्यक्ति ने उससे तकरार नहीं की। उसने कपड़े झाड़े और साइकिल उठाते हुए कहा, भाई साहब जरा देख कर चला कीजिए, चोट तो नहीं आई? अगर वह लड़ता तो उस मोड़ में शायद सुबोध मारपीट करने को उतारू हो जाता, पर उसकी अप्रत्याशित विनम्रता से सुबोध ठिठक कर रह गया। जब सुबोध ने उठकर चलने की कोशिश की तो पाया कि बायां पैर सूजने लगा है। लंगड़ाता हुआ वह पार्क की बेंच बेंच पर आकर बैठ गया। उसकी दाहिनी कोहनी से खून टपक रहा था। जरा सा भी हिलने पर पैर में तीव्र पीड़ा होने लगती थी। उसे संभाल कर पैर बेंच पर रख दिया और लेट गया। अपना ध्यान पीड़ा से हटाने के लिए वह फूलों की ओर देखने लगा। उसकी बेंच के पास ही गुलाब की घनी बेल थी जिसमें हल्के पीले फूल थे। दर्द बढ़ता जा रहा था। उसने हिलना डुलना भी बंद कर दिया था। कुछ देर स्थिर पड़े रहने से दर्द में विराम हुआ तो उसके ख्याल फिर सवेरे की घटना पर केंद्रित हो गए। उसका पैर हिला और दर्द की एक तेज लहर उठकर पूरे बाएं पैर में व्याप्त हो गई। सुबोध ने होंठ भींच लिए। जाड़ों की धूप थी, पर लोहे की बेंच धीरे धीरे गर्म होती जा रही थी और बेंच का एक उठा हुआ कोना उसकी पीठ में गड़ रहा था। पर वह हिला डोला नहीं। आंखें खोलकर सड़क की ओर देखा तो स्कूल जाते हुए बच्चे, साइकिलें, खोमचे वाले। उसने आंखें बंद कर ली। जब पैर का दर्द कम हुआ तो कोहनी छरछराने लगी थी, पर इस आत्मपीड़न से जैसे उसे कुछ संतोष सा हो रहा था। वह कब सो गया उसे पता नहीं। जब आंखें खुली तो सूरज सिर पर था और बेंच तप रही थी। वह उठकर बायां पैर घसीटता, दर्द सहता हुआ छाह में घास पर लेट गया। उस पर एक बेहोशी सी छाई जा रही थी। घास का स्पर्श शीतल था। सुखदाई हवा में गुलाब के फूलों की सुवास थी, पर उसे चैन न था। उसे अचानक माँ का ध्यान आया। शायद वह चिंतित दरवाजे पर खड़ी हो, शायद वह उसके इंतजार में भूखी हो। उसने एक लंबी सांस ली और बाहें सिर के नीचे रख ली।
दिन कितना लंबा हो गया था कि बीत ही नहीं रहा था। जैसे एक युग के बाद आकाश में एक तारा चमका और फिर अनेक तारे चमक उठे। सुबोध घास में से उठकर फिर बेंच पर लेट गया। बेंच पर लेट गया, उसके सिर में भारीपन था, मुंह में कड़वाहट, पैर में जैसे एक भारी पत्थर बंधा था। सारा दिन हो गया था पर उसे खोजता हुआ कोई भी नहीं आया। वृंदा को तो पता था कि वह अक्सर पार्क में बैठा करता, लेकिन उसे क्या फिक्र। पार्क से लोग उठ उठकर जाने लगे थे। बच्चे, उनकी आयाएं, स्वास्थ्य ठीक रखने के लिए घूमने आने वाले प्रौढ़, दो दो चोटी किए हुए हंस हंस कर एक दूसरे पर गिरती मोहल्ले की लड़कियां। पार्क शांत हो गया। हरी घास पर बच गए मूंगफली के छिलके, पुड़ियों के कागज के टुकड़े, तोड़े गए फूलों की मसली हुई पंखुड़ियां। तीन फाटक बंद कर लेने के बाद चौकीदार सुबोध की बेंच के पास आकर खड़ा हो गया। अब घर जाओ बाबू, पार्क बंद करने का टाइम हो गया। बिना कुछ कहे सुबोध उठ गया। दो दो कदम लड़खड़ाया, फिर चलने लगा। हर बार जब बायां पैर रखता तो दर्द होता। धीरे धीरे लंगड़ा लंगड़ा कर वह पार्क से बाहर निकल आया। दरवाजा खुला था, बरामदे में मध्यम रोशनी थी, चौके में अंधेरा। वह अपने कमरे में आया। कोने में मैले कपड़ों का ढेर था। ढीली चारपाई, गंदा बिस्तर, तिपाई पर खाना ढका हुआ रखा था। सुबोध चारपाई पर बैठ गया और तिपाई खींचकर लालचियों की तरह जल्दी जल्दी बड़े बड़े कौर खाने लगा। तो यह थी कहानी ज़िंदगी और गुलाब के फूल। लेखिका उषा प्रियंवदा की इस कहानी को मैं अल्पना वर्मा प्रस्तुत कर रही थी। ऐसे ही हिंदी की अच्छी अच्छी और प्रसिद्ध कहानियाँ आपको मेरे चैनल पर सुनने को मिल जाएंगी। आपका स्वागत है। धन्यवाद।